Hello everyone, welcome back to my channel and another video as well. तो आज हम कर रहे हैं ये पिंक सूट के साथ मेकअप और हेयर स्टाइल एज वेल। आज मैंने सोचा कि आज हेयर स्टाइल की वीडियो भी साथ में बनाते हैं ताकि एक और अच्छी सी नई वीडियो बन जाए। तो सबसे पहले मैंने हेयर स्टाइल के लिए क्या कर रही हूँ कि मैंने सोचा कि पोनी ही करते हैं क्योंकि मेरा हेड वॉश करने वाला था, तो मैंने सोचा कि मैं पोनी जो है वो इजी रहेगी। तो मैंने क्या किया, आगे से सेक्शन निकाल लिया है और पीछे मैंने बना ली है पोनी। पोनी को आप पतले वाले रबर बैंड के साथ भी टाई कर सकते हो, लेकिन मेरे को पसंद है थोड़ा मोटे वाला यूज़ करना because मेरे बाल बहुत करली हैं, तो वो पतले वाले जो होते हैं रबर बैंड वो तो फंस ही जाते हैं और उसके बाद मेरे जो बाल हैं वो बहुत टूटते हैं। तो आगे से जो मैंने सेक्शन निकाला था उसको स्मूथ आउट करके मैं पीछे कर रही हूँ पिन अप। पिन अप करने से क्या होगा कि ये वाले जो मिक्स सेंटर पार्टिंग जो है हमारे बाकी सा, बा, सारे बालों के साथ मिक्स नहीं होगी। तो मैंने दोनों साइड से ये सेम चीज़ की कि मैंने ये पतले वाला ब्रश लिया और स्मूथ आउट करके पीछे से पिन अप कर लिया। तो हेयर स्टाइल हमारा हो गया डन। तो उसके बाद मैं कर रही हूँ अपना मेकअप स्टार्ट। मेकअप स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं लगा रही हूँ सनस्क्रीन। ये है ला रोश पोजे का सनस्क्रीन, क्योंकि मैं जा रही थी बाहर को दिन में ही, तो इसीलिए मैं ये सनस्क्रीन लगा रही हूँ। अदरवाइज़ अगर आप रात को जा रहे हो या शाम को जा रहे हो तो आपको ये लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके बाद मैंने मॉइस्चराइज़र पहले लगाया था, बट फिर भी मैं देख रही थी कि मेरी स्किन जो है थोड़ी थोड़ी ड्राई लग रही है, तो इसलिए मैंने एम्ब्रोलिस की क्रीम भी लगा ली। बहुत ही अच्छी क्रीम है ये, किसी भी स्किन के ऊपर चल जाती है ये, ड्राई कॉम्बिनेशन ऑयली बहुत ही अच्छा बेस बनाती है ये वाली क्रीम। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा लिप के ऊपर सीरम भी लगाती हूँ ताकि जब तक हम लिपस्टिक लगाएं तो हमारे लिप्स जो है बहुत ही मॉइस्चराइज हो जाएं। तो आईब्राउज़ के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये वाला पैक कॉस्मेटिक्स का ब्राउ पाउडर है, ये पैलेट है, इसके में चार शेड्स आते हैं, बहुत ही इजी टू यूज़ है और अफोर्डेबल भी है। तो इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ एले गर्ल का कलर करेक्टर, क्योंकि आप देख सकते हैं मेरे डार्क सर्कल्स हैं तो मेरे को थोड़ी सी कलर करेक्शन करने की ज़रूरत भी पड़ती है और डार्क स्पॉट्स भी हैं। अगर आपकी क्लियर स्किन है तो आपको ये वाला स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं क्या करती हूँ, करेक्टर को ब्लेंड कर लेती हूँ ब्रश के साथ और उसको बाद में थोड़े से लूज़ पाउडर के साथ सेट करती हूँ ताकि हमारे फाउंडेशन के साथ मिक्स ना हो जाए। मैंने ये कलर करेक्टर जो है वो ऑरेंज नहीं था, ये पीच कलर का करेक्टर था। तो मैं आज फाउंडेशन तो नहीं यूज़ कर रही, मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का, मेबलिन नहीं सॉरी, फेंटी ब्यूटी का स्किन टिंट। बहुत ही अच्छा है ये, मेरा ख़त्म होने वाला है ये वाला skin tint. By one of the favourite skin tint है, बहुत ही अच्छा ब्लरिंग सी इफ़ेक्ट देता है ये बाद में लगाने के बाद। सबसे पहले मैं फिंगर के साथ स्प्रेड कर रही हूँ ताकि इवनली लग जाए और उसके बाद मैं सेम ब्रश के साथ ही ब्लेंड कर लूँगी। ब्लेंडिंग करने के लिए मैं हमेशा टैपिंग मोशन यूज़ करती हूँ, मैं ड्रैग नहीं करती अपना कोई भी प्रोडक्ट। ड्रैग करने से क्या होता है कि आपका जो प्रोडक्ट जो है वो मूव होने के चांसेस हो जाते हैं, तो पैचीनेस भी आ सकती है। तो आप देख सकते हैं मैंने ब्रश के साथ ही सभी जगह लगा लिया है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ कंसीलर, लॉरियल का कंसीलर है ये, बहुत ही फुल कवरेज और बहुत ही थोड़ा थोड़ा लगा रही हूँ मैं, क्योंकि मैं ये डे लुक कर रही थी और मेरे को इतना ज़्यादा ग्लैम नहीं चाहिए था, तो मैंने इसीलिए टिंट भी लगाया और कंसीलर भी मैं सिर्फ सेंटर ऑफ द फेस पे ही लगा रही हूँ, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, ताकि हाईलाइटेड जो है वो मेरा फेस लगे। और ब्रश के साथ ही मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड करते करते मैं सिर्फ नीचे नीचे ही रहती हूँ, जहाँ मेरी अंडर आइज़ के नीचे फाइन लाइंस हैं। फाइन लाइंस तो नहीं हैं लेकिन नेचुरल लाइंस हैं, उसके नीचे ही रहती हूँ। जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है उसको फिर बाद में मैं लाइटली हैंडेड से, ये देखो आप के बहुत बाद में सूखने के बाद मैं ऊपर तक लेके जाती हूँ। अगर पहले ही हम लेके जाएंगे तो हमारी फाइन लाइंस के अंदर बैठ जाता है कंसीलर और बाद में हमें क्रीसेस आनी शुरू हो जाती हैं। तो मैंने ये अपना कंसीलर ब्लेंड कर लिया, जो कुछ भी था मैंने ऊपर आईलिड के ऊपर भी वही कंसीलर ब्रश के साथ जो बचा खुचा था वो ऊपर लगा लिया आईलिड के ऊपर। तो आप भी ऐसे ही कर सकते हैं, कोई स्पेशल हमें आईलिड के ऊपर कंसीलर लगाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको बहुत मिनिमल सा मेकअप चाहिए, क्योंकि अगर हम ऐसे ही छोड़ देते हैं तो कई बार हमारे डार्क सर्कल्स की वजह से आईलिड्स जो है वो बहुत डार्क हो जाती हैं। तो मैंने कंसीलर को सेट कर लिया पाउडर के साथ, वो वाला स्टेप जो है वो मिस हो गया। तो इसके बाद मैं कर रही हूँ ब्राउन्ज़र यूज़। ब्राउन्ज़र के लिए मैं एनाबेल का ब्राउन्ज़र कर रही हूँ यूज़, वहाँ वहाँ जहाँ जहाँ मेरे को मेरा थोड़ी सी डायमेंशन चाहिए। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लश। ब्लश जो है वो इसेंस का ब्लश है, आप कोई भी ब्लश यूज़ कर सकते हैं जो पिंकिश टोन का हो। तो इसके बाद मैंने आईलिड्स के ऊपर भी ब्लश ही यूज़ किया था। आप पाउडर पफ के साथ मैंने थोड़ा सा पाउडर के साथ ऊपर आईलिड सेट करके उसके बाद सेम जो ब्लश मैंने चीक्स के ऊपर लगाया था वही फ्लफ़ी ब्रश के साथ ऊपर लगा लिया ताकि हमारी कोहेसिव लगे थोड़ी सी लुक। तो इसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, थोड़े से लिप्स के ऊपर भी पाउडर लगा के थोड़ा ड्राई कर रही हूँ ताकि हमारे जो लिप्स हैं वो बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो जाएं। अगर हमारे लिप्स जो हैं वो बहुत सीरम के साथ ऑयली या फिर ज़्यादा हाइड्रेटेड होते हैं तो कई बार हमारी लिपस्टिक तब भी हमारी लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहती। तो इसके बाद मैंने लगाया है ये लिप लाइनर ऑल ओवर द लिप्स लगा लिए हैं ताकि हमारी जो लिपस्टिक है वो ज़्यादा स्टे कर जाए। इसके बाद मैंने ये पाउडर थोड़ा सा लिया और उसके ऊपर फिर से लगा लिया क्योंकि मैं चाहती थी कि मेरा जो लिपस्टिक है वो ज़्यादा देर तक रहे। और इसके बाद मैंने ऊपर लगा लिया ग्लॉस। ग्लॉस के लिए मैं ये नया लेके आई थी, शुगर कॉस्मेटिक्स का है ये ग्लॉस, पिंकिश टोन का है, बहुत ही अच्छा मेरे को लगा ये वाला ग्लॉस, बहुत ही कंफर्टेबल भी है और I think इसका प्राइस भी अंडर हंड्रेड नहीं अंडर थाउजेंड रुपीज़ था। तो इसके बाद मैं लगा रही हूँ ये मस्कारा। मस्कारा है ये लॉरियल का। ये मस्कारा आजकल का मेरा फेवरेट मस्कारा बन गया हुआ है क्योंकि आप देख सकते हैं एक कोट के साथ ही हमारी आई लैशेस जो हैं वो इतनी अच्छी लगनी शुरू हो जाती हैं। तो ये मैंने फिनिश ऑफ की है ये बिंदी के साथ लुक और ये है हमारा फाइनल मेकअप। तो आप मेरे को ज़रूर बताएं कि ये आपको कैसा लगा मेरा फाइनल मेकअप। तो फाइनल स्टेप के लिए मैं क्या करती हूँ कि थोड़ा सा ब्राइटनिंग के लिए मैं पिंक पाउडर जो शी ग्लैम का है वो लगाती हूँ। आप देख सकते हैं दोनों आँखों में कितना फ़र्क नज़र आता है। मेरे जो जो डार्क सर्कल्स तो नहीं है, ये जो डीप सेट आइज़ हैं वो भी गायब हो जाती हैं। तो थोड़ा सा ब्लश मेरे को कम लग रहा था तो मैंने ये वाली मेकअप रेवोल्यूशन के पैलेट है उसमें से थोड़ा सा पिंक स्टोन का ब्लश लगा रही हूँ ताकि थोड़ा सा और हमें चिक्स के ऊपर कलर मिल जाए। तो इसके बाद मैंने ये डाले अपने कंगन। तो ये है मेरे अपने ज्वेलरी ब्रांड के और उसके बाद मैंने ये डाले सैंडल्स एंड ये है दुपट्टा एंड ये है हमारी फाइनल लुक गाइस। मैंने बहुत ही इंजॉय किया ये वाला मेकअप लुक और ये है हमारा नेचुरल लाइटिंग में मेकअप। तो हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।